Good morning, dear students. I hope you are so excited to celebrate the Deepavali festival. Yes or no? Of course, yes. आप सभी लोग बड़े ही एक्साइटेड होंगे दीपावली फेस्टिवल को सेलिब्रेट करने के लिए। बहुत से लोगों ने तो ग्रीटिंग कार्ड्स भी बना रखे होंगे अपने पेरेंट्स के लिए, ब्रदर सिस्टर्स के लिए और आपके घर जो गेस्ट आने वाले हैं उनके लिए। और यदि अभी तक भी आपने ग्रीटिंग कार्ड प्रिपेयर नहीं किए हैं तो आज ही ग्रीटिंग कार्ड प्रिपेयर कर लीजिए ताकि आपके घर जो भी गेस्ट आए वो बहुत हैप्पी हो जाए आपके कार्ड को देख के। उनके लिए हैप्पी दीपावली विश कीजिए, उनको thank you कहिए वो जो भी आपके लिए करते हैं उसके लिए। तो वो जब आपका इतना प्यारा सा ग्रीटिंग कार्ड देखेंगे तो वो भी इस दीपावली पे बहुत खुश हो जाएंगे। और जब वो दीपावली के इस ग्रीटिंग कार्ड को संभाल कर रखेंगे तो जब जब वो उस कार्ड को देखेंगे आपकी याद उन्हें आती रहेगी। चलिए हम स्टार्ट करते हैं हमारी exercise को। तो क्या है हमारी exercise जो कि है page no 87 एंड 88 पे। हमने देखा था page no 86 पे हमने 1 2 3 जो एडवर्ब थे पॉइंट नंबर 1 2 और 3 का तो कंप्लीट कर लिया था, पर 4 5 6 क्योंकि page no 87 पे था तो वो हम कंप्लीट नहीं कर पाए थे, अभी कर लेते हैं। I peered angrily, thoughtfully, carefully into the ticket booth, so it will be thoughtfully. I peered thoughtfully into the ticket booth. The guard was snoring. Snoring means खराटे लेना. The guard was snoring softly, noisily, loudly. So the guard was snoring noisily, noisily. I gulped the cake down noisily, bravely और quickly. आप यदि केक खाओगे, गल्प करोगे, एक बार में खा जाओगे तो कैसे खाओगे? एकदम क्विकली खाओगे। तो क्या होगा? I gulped the cake down quickly. Understood? तो ये थी आपकी exercise जो रह गई थी। अब हम पढ़ते हैं एक न्यू पोयम। क्या है पोयम हमारी? I had a dove and the sweet dove died. मेरे पास एक डव था और वो स्वीट डव क्या हो गया? डाइट। उस डव की डेथ हो गई। मैं बता दूं डव एक प्रकार का बर्ड होता है। यदि आपको डव को देखना है, डव कैसा दिखाई देता है, तो आप गूगल पे इसकी पिक्चर सर्च करके पता लगा सकते हैं कि डव कैसा दिखाई देता है। And I have thought it died of grieving. Oh, what could it grieve for? Its feet were tied with a silken thread of my own hands weaving. Sweet little red feet, why should you die? अब वो आपको बता रहे हैं कि वो जो उनका डव था ना, वो उसकी डेथ हो गई। इतना प्यारा डव था, उसकी डेथ हो गई। I have thought, मैंने सोचा कि it died of grieving, वो बड़े दर्द के साथ उसकी डेथ हुई। पर किस बात का दर्द था उसे, किस बात का दुख था? Oh what could it grieve for? Its feet were tied, उसके पैर क्या थे? बंधे हुए थे। विद अ सिल्कन थ्रेड, किससे? एक सिल्क के थ्रेड से उसके पैर बंधे हुए थे। Of my own hands weaving, जिसे मैंने अपने हाथों से वीव किया था, बनाया था, उसी से उसके पैर क्या हुए थे, बंध गए थे। स्वीट लिटिल रेड फीट, बहुत प्यारे छोटे छोटे से रेड फीट थे, रेड कलर के पैर थे उसके। वाई शुड यू डाई, तुम क्यों, तुम्हारी डेथ क्यों हो गई, तुम क्यों मर गए? डव से वो पूछना चाहता है वो बच्चा। Why should you leave me sweet bird, why, तुम मुझे छोड़कर क्यों चले गए प्यारे बर्ड, मेरे डव, ऐसा तुमने क्यों किया? Why you leave है, you live alone in the forest tree, तुम क्या करते थे, तुम तो फॉरेस्ट में, फॉरेस्ट ट्री में अकेले रहते थे। फॉरेस्ट ट्री यानी फॉरेस्ट में जो ट्रीज होते हैं वहाँ पर बर्ड्स क्या करते हैं, अपना घोंसला बना लेते हैं। तो वो बोल रहा है कि तुम तो फॉरेस्ट में अकेले रहते थे। Why pretty thing would not live with me, इतनी प्यारी जो प्रीटी चीज़ें मैंने तुम्हारे लिए रखी थी, मैं चाहता था कि तुम मेरे साथ रहो, तो तुम मेरे साथ क्यों नहीं रह पाए? Why would you not live with me. मतलब क्या होता है, देखो बर्ड्स को हमेशा है ना फ्री रखना चाहिए। कैसे रखना चाहिए? फ्री रखना चाहिए। जैसे हम फ्रीडम चाहते हैं ना, हम चाहते हैं हम अकेले रहें। यदि आपको कोई सोने के पिंजरे में भी कैद कर दे, आपको बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें खाने को दे तो अच्छा लगेगा क्या? पर आपके घर यदि आप दाल रोटी सब्जी रोटी भी खाते हैं तो आप फ्री रहते हैं ना, फ्रीडम मिलती है आपको। तो आप पिंजरे में रहना पसंद करोगे और सारी अच्छी अच्छी चीज़ें खाना पीना पसंद करोगे, या फिर अपने घर में रहकर जैसा मिल रहा है उसमें खुश रहोगे? तो ऑफ कोर्स सभी यही चूज़ करेंगे कि पिंजरे में रहना तो कोई पसंद नहीं करेगा। थोड़ी कम फैसिलिटीज़ होगी हमारे घर में, फिर भी हम कहाँ रहना पसंद करते हैं, हमारे घर पर। ऐसे ही जो डव है वो भी एक बर्ड है और वो भी क्या चाहता होगा कि वो भी अपने घर में सेफ रहे, फ्रीडम से रहे। उसका घर कहाँ है? फॉरेस्ट है, ट्रीज़ है, तो उन्हें भी फ्रीडम में रहना, रहने देना चाहिए। और जैसे हम हमारे घरों में पिंजरों में बर्ड्स को बंद करके रखते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए और ना ही किसी को करने देना चाहिए। अब जब इस डव की डेथ हो गई है तो ये बच्चा बहुत रो रहा है, बहुत परेशान है। ये बता रहे हैं कि वो पूछ रहा है बच्चा कि डव तुम मुझे छोड़कर क्यों चले गए। I kiss you often and gave you white peas, मैं तुम्हें हमेशा किस करता था, अक्सर किस करता था और तुम्हें वाइट कलर के पीस जो फली होती है, मटर होती है, वो मैं खाने के लिए तुम्हें देता था। पी होते हैं ना मटर के दाने, तो वो मैं तुम्हें खाने के दे, खाने के लिए देता था। Why not live sweetly as in the green trees, तुम मेरे साथ बड़े प्यार से इन ग्रीन ट्रीज़ के अंदर जहाँ मैं तुम्हें रखता था वहाँ क्यों नहीं रहे और तुम्हारी डेथ कैसे हो गई। देखो जो बर्ड्स होते हैं ना, उन्हें हम जो चीज़ें देते हैं वो सूट नहीं करती। अब इसने हो सकता है बर्ड के पैर में एक सिल्क का कोई धागा बांध के रखा हो या फिर उसे किसी चीज़ से टाई करके रखा हो जिसके कारण उसके पैर बंध गए। उसने तो अच्छे पर्पज़ से रखा था पर वो पैर बंध गए और उड़ नहीं पाया और उसे चोट लगी और उसकी डेथ हो गई। जो भी कारण रहा जिसके कारण उसकी डेथ हुई, वो जानना चाहता है ऐसा क्यों हुआ और वह उसके साथ स्वीटली क्यों नहीं रह पाया। तो इस कहानी से, इस पोएम से हमें ये शिक्षा मिलती है, मोरल है इसका स्टोरी का, कि हमें कभी भी किसी भी बर्ड्स को या एनिमल को बांध कर नहीं रखना चाहिए, उसे फ्रीडम के साथ रखना चाहिए। इसीलिए हम डॉग को पालते हैं कि डॉग हमेशा कैसा होता है, फ्री होता है, पर बर्ड्स को पालने की आवश्यकता नहीं होती है क्योंकि वो फ्रीडम में नहीं रह पाते हैं। I hope कि आप इस बात को समझे होंगे। तो ये जॉन कीट्स ने लिखी थी पोएम, बहुत ही प्यारी थी। और आपका क्वेश्चन है कि how do you think the bird in the poem felt, was it happy, why और why not. आपको क्या लगता है पोएम में जो बर्ड है वो कैसा फील कर रहा होगा, क्या वो हैप्पी होगा? यदि हैप्पी होगा तो क्यों होगा और हैप्पी नहीं होगा तो क्यों नहीं होगा? ये तो अब आप पे डिपेंड करता है कि वो जो बर्ड है वो हैप्पी था या नहीं था। ठीक है, चलिए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। वर्क it pairs, आपको पेयर में वर्क करना है। You are going to act out an interview with the dove. आपका एक डव के साथ इंटरव्यू है, ठीक है। आपको ऐसा सोचना है कि आपका डव के साथ इंटरव्यू है। Your partner will act as the interviewer. आपका पार्टनर जो है इंटरव्यूअर की तरह जैसे क्वेश्चन करेगा और आपसे क्वेश्चन करेगा और आपको डव की भूमिका निभाना है, मतलब आप डव हो और आपको डव के प्लेस पे आंसर देना है, ठीक है। Together write your four questions to be used in the interview. Use this sentence starters to help you. आप इन सेंटेंसेस का भी यूज़ कर सकते हैं, इसके अलावा भी कुछ और सेंटेंस यूज़ कर सकते हैं। आपको चार सेंटेंस लिख कर रखना है कि आप क्या क्वेश्चन पूछेंगे और डव की प्लेस पे जो बच्चा प्ले करेगा आपके सामने वो क्या आंसर देने वाला है वो खुद बताएगा। तो क्या क्वेश्चन हो सकते हैं, जैसे what do you do all day. आपने क्वेश्चन किया कि आप पूरे दिन क्या करते हो डव, तो ये डव की प्लेस पे ये गर्ल आंसर दे रही है। क्या आंसर दे रही है? I try to fly around inside the cage. मैं कोशिश करता हूँ कि इस केज के अंदर ही अंदर क्या करता रहा हूँ, उड़ने की कोशिश करता हूँ, पर वो पिंजरे से बाहर कभी नहीं आ पाता। अगला क्वेश्चन क्या हो सकता है आपका? How do you do feel in the cage. आप केज के अंदर कैसा फील करते हो, तो कैसा फील करता होगा। Who are your caretaker, तुम्हारे केयर टेकर कौन है, कौन तुम्हारा ध्यान रखता है। What can you do for others, तुम दूसरों के लिए क्या करते हो। तो मैं सुरीला गाना गाता हूँ, जो भी वो कर सकता है। आपको ऐसे क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट करना है, ठीक है। समझ में आ गया होगा आप लोगों को कि आपको ये जो एक्टिविटी है कैसे कंप्लीट करनी है। ओके, फिर भी यदि कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे पूछिएगा। चलिए हम अपना नेक्स्ट पेज देखते हैं, that is page number 88।
Writing part, imagine that you are Vicky और गीती। इमेजिन करो आप विकी या गीती हैं, आप जब सुबह उठे तो the lion was in your bedroom, आपके बेडरूम में लॉयन है। You followed The Lion, तुमने लॉयन को फॉलो किया, उसके पीछे पीछे गए। Write an email to your friend describing what you saw. Imagine करना है, रियल में तो ऐसा पॉसिबल नहीं है, पर आप ऐसा सोचो कि जब आप उठे, आप विक्की और गीती हो, और जब आप मॉर्निंग में उठे तो आपने देखा कि आपके बेडरूम में एक लॉयन है, और जब वो लॉयन उठकर जाने लगा तो आपने उसके पीछे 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 उसके साथ गए। जब उसके पीछे पीछे उसके साथ गए तो आपने वो जंगल ही गया होगा ऑफ कोर्स, तो वो कहाँ कहाँ गया, उसने क्या क्या, मतलब आपने उसके पीछे पीछे गए जब तो क्या क्या देखा, वो सब कुछ आपको अपने फ्रेंड को ईमेल के थ्रू डिस्क्राइब करना है। ठीक है, ईमेल कैसे राइट करते हैं आपको प्रिंसिपल सर ने एक वीडियो पहले ही शेयर किया था, how to write an email, how to send an email to your friend और योर टीचर। तो बस हमें पता ही है ईमेल कैसे लिखना है, पर अब उसमें कंटेंट क्या होना चाहिए वो आपको यहाँ पर दिया गया है। ऐसे ही आपको इसमें से देखकर राइट करना है। देखो ईमेल कैसे राइट किया जाता है, पहले आपको एक बार और बता दिया जाए कि टू लिखा होता है, टू मतलब जिसे आप सेंड करने वाले होते हैं उसकी ईमेल आईडी। ठीक है, यदि ईमेल आईडी मैं अपनी लिखूँ यहाँ पर तो क्या हो जाएगा, Deepika Khatke, D double E P I K A, Deepika Khatke, K H A T K E one two one at the rate Gmail dot com. अब सब्जेक्ट, आपने वो ईमेल किस लिए बताया है, लिखा है, क्या टॉपिक है उसका जो आपने ईमेल राइट किया है, तो आप कुछ भी लिख सकते हो एक topic, a journey with the lion, I followed the lion, a story of my life, anything, कुछ भी राइट कर सकते हो एज you wish. बहुत सारे टॉपिक्स हो सकते हैं। फिर उसके बाद क्या होगा, सैल्यूटेशन। सैल्यूटेशन मतलब क्या होता है, डियर फ्रेंड, यदि टीचर को लिख रहे हो तो रिस्पेक्टेड सर, ठीक है, विथ ड्यू रिस्पेक्ट, कुछ भी लिख सकते हो। सैल्यूटेशन मतलब आप कैसे स्टार्ट कर रहे हो, डियर लिख के, रेस्पेक्टेड, जो भी पोस्ट पे है वो पर्सन, उसके हिसाब से आपको इस सैल्यूटेशन को चूज़ करना पड़ेगा। कंटेंट क्या होगा, वही जो जो आपने देखा, आप कंटेंट के लिए तो ऊपर आपको कुछ एग्जाम्पल और हिंट्स भी दिए हुए हैं, आप वहाँ से हिंट्स को देखकर लिख सकते हैं। क्लोजिंग सैल्यूटेशन क्या होगा, और फिर आपका नाम। क्लोजिंग सैल्यूटेशन में क्या लिखते हैं, with love, regards, thanks and regards, कुछ भी लिख सकते हो। हम हमारे फ्रेंड को लिखेंगे तो लिखेंगे विद लव, नीचे अपना नाम लिख देंगे, with love Deepika, with love, और भी जो आपके नाम है खुद का नाम आप राइट करेंगे। यदि आप अपने पेरेंट्स को या फिर टीचर को लिख रहे हो तो आप लिखोगे thanks and regards और अपना नाम लिखेंगे। Your son भी लिख सकते हैं, योर डॉटर, योर स्टूडेंट, ये सब क्लोजिंग सैल्यूटेशंस होते हैं। ठीक है, आ गई बात आप लोगों को समझ में। अब आपको यहाँ पर कुछ हिंट्स दिए हैं, यहाँ पर कुछ यूज़फुल फ्रेजेस हैं, आप इसका यूज़ करके इस ईमेल को कंप्लीट करेंगे।
इसे मैं आपको कंप्लीट करना इसलिए नहीं बताऊंगी कि पहले भी कई बार आप ईमेल सेंड कर चुके हैं क्लास ग्रुप्स में, है ना। तो अब यहाँ पर आप देख लीजिए, मैं आपको पॉइंट्स पढ़कर बता देती हूँ। Keep this points in mind while writing the email. ये पॉइंट को आपको ध्यान रखना है जब आप ईमेल राइट करें। क्या है points? Write the email address of the recipient besides. आपको ईमेल एड्रेस लिखना है जिसे आप सेंड कर रहे हैं सेंडर्स का, ठीक है। मतलब जो लिख रहा है ईमेल उसे किसे भेजना है उसका आपको ईमेल एड्रेस लिखना पड़ेगा। जैसे मैंने आपको बताया कि आप यदि मुझे सेंड करेंगे तो आप मेरा ईमेल एड्रेस लिखेंगे, आप यदि अपने पेरेंट्स को शेयर करोगे तो आप अपने पेरेंट्स का ईमेल एड्रेस लिखोगे। नेक्स्ट है give a suitable subject line. जैसे मैंने आपको बताया एक सूटेबल सी सब्जेक्ट लाइन आपको देनी पड़ेगी, क्या टॉपिक है। आपको सैल्यूटेशन में डियर वर्ड का यूज़ करना पड़ेगा क्योंकि आप अपने फ्रेंड को लिख रहे हैं। राइट the main content और the message to convey. आपको क्या करना पड़ेगा, मैसेज देना है ना, तो जो भी मैसेज कन्वे करना चाहते हैं कंटेंट में आपको मैसेज राइट करना पड़ेगा। End your email with a closing salutations like yours lovingly और warmly followed by your name. आपको your lovingly, your loving friend, ऐसे कोई भी क्लोजिंग सैल्यूटेशन देकर आपको कंप्लीट करना है और एंड में अपना नाम लिखना है और उसे कहाँ सेंड करना है, ईमेल एड्रेस पे जो ईमेल दिया गया है। तो आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि आप कैसे इस ईमेल को कंप्लीट करेंगे। अब आप इन सेंटेंसेस की हेल्प लेकर अपने ईमेल के कंटेंट को कंप्लीट कर सकते हैं। तो ये कहाँ आप ऐड करेंगे, जो यूज़फुल फ्रेजेस हैं ये इस कंटेंट में हेल्प करेंगे आपको यहाँ पर लिखने के लिए, ठीक है। फिर भी यदि कोई भी डाउट हो, छोटे से छोटा भी डाउट हो, तो आप मुझसे कांटेक्ट करके या मैसेज करके पूछ सकते हैं। चलिए मैं अब आपको एक और बहुत अच्छी चीज़ बता दूं कि कल हम दीपावली सेलिब्रेट करने जा रहे हैं। कल से धनतेरस, फिर छोटी दीपावली, बड़ी दीपावली। तो आप जितने भी ये जो फेस्टिवल्स हमारे आ रहे हैं, हर एक दिन का इम्पोर्टेंस आप अपने पेरेंट्स से पूछेंगे कि हम धनतेरस, लक्ष्मी पूजन क्यों मनाते हैं, दीपावली क्यों मनाई जाती है, ठीक है। ये सारी चीज़ें हमें पता होनी चाहिए कि जितने त्यौहार हम सेलिब्रेट करते हैं तो वो हम सेलिब्रेट क्यों करते हैं, ठीक है। ताकि जब भी आपके टीचर्स या पेरेंट्स या और कोई गेस्ट आपसे कुछ पूछे तो आपके पास आंसर एकदम प्रॉपर वे में हो कि ये जो त्यौहार हम सेलिब्रेट करते हैं वो क्यों करते हैं। हर एक चीज़ का एक रीज़न होता है। यदि हम मिठाई बांटते हैं, दीपक लगाते हैं, रंगोली बनाते हैं, सभी का अपना एक रीज़न है। तो ऐसा क्यों होता है, अपने से बड़ों से आप ज़रूर पूछिएगा और उसे हो सके तो एक डायरी में लिखिएगा, ताकि आप भी उसे जब भी नेक्स्ट इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट करें नेक्स्ट टाइम, तो आप उसे पढ़कर फिर से सारी मेमोरीज़ को रिकॉल कर पाएँ। Okay, so Wish you a very happy Deepawali in advance. और यदि आप पटाखे जलाएं तो पूरी केयरफुली, मतलब सावधानी के साथ जलाएं, केयरफुल रहें और अपने बड़ों के गाइडेंस में ही आप क्रैकर्स को जलाएं। Okay, have a nice day to all. Wish you a very happy Deepawali again. Thank you.